अर्जुनी मोड़ तालुका वन क्षेत्र में नवगांव बंद सहवन क्षेत्र बाराभाटी बीट क्षेत्र चन्ना बख्ती इंजोरी के तहत रविवार 13 मार्च को गांव के पास खेत में सहवन क्षेत्र के तहत वन क्षेत्र नवेगांव बांध बीट क्षेत्र के तहत बाराभाटी क्षेत्र चन्ना बख्ती शिकारियों ने अर्जुनी को मोरगांव में बेच दिया। यह दावा करते हुए यह चीतल और जंगली सुअर का मांस था।
विशेष मछली प्रेमी चीतल और रंडुकारा को समझने लगे हैं। भालू के शिकार के मामले में वन विभाग ने वन अधिनियम के तहत मामला दर्ज किया है। वन विभाग ने जांच के दौरान अर्जुनी मोर गांव से तीन संदिग्धों को गिरफ्तार किया है। इंजोरी के एक किसान हेमराज धनीराम शेंडे पर समूह एक में एक नर भालू का शिकार करने का आरोप लगाया गया है। मौजा इंजोरी निवासी हेमराज धनीराम शेंडे द्वारा दी गई जानकारी के आधार पर 13 मार्च को सुबह 9 बजे वन विभाग के अधिकारियों ने ग्रुप नंबर एक पर मैदान में जाकर मौके की जांच की और आंत, त्वचा और पंजों का पता लगाया। जंगली जानवरों की मौके पर पशु विकास अधिकारी डॉक्टर एस डॉक्टर बी वाघ पशुधन विकास अधिकारी श्रेणी एक शीतल वानखेड़े रोड अर्जुनी को बुलाया गया और मृत भालू के शव को विच्छेदित किया गया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में निष्कर्ष निकाला गया है कि पीड़िता की गोली मारकर हत्या की गई है। अज्ञात आरोपी के खिलाफ वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत मामला दर्ज किया गया है। मृत जंगली भालू मौके पर पाया गया, जिसकी केवल खाल, आंत और पंजे कटे हुए थे। लापता मांस को बेचने की आशंका जताई जा रही है। समझा जाता है कि इस मृत भालू का मांस अर्जुनी मोर गांव में बेचा गया था। समझा जाता है कि अज्ञात शिकारियों ने अर्जुनी मोर शहर और उसके आसपास चीतल और जंगली सुअर का मांस खाने के शौकीनों को बेच दिया। मांस खाने के शौकीन मटन प्रेमियों को चीतल और जंगली सुअर का मांस समझ आ गया है और इसे मौके पर ही मरने की बात कही जा रही है। पूछताछ के दौरान डॉग स्क्वाड की मदद की जा रही है। पिछले कई दिनों से देखने में आया है कि बिजली के सहारे जंगली जानवरों का शिकार किया जा रहा है, लेकिन भालू के शिकार को लेकर वन विभाग ने दोषियों को ढूंढने की बड़ी अपील की है। मामले की जांच मुख्य निर्यात अधिकारी एवं सहायक वन संरक्षक डीवी राउत के मार्गदर्शन में क्षेत्रीय वन विभाग के वन परिक्षेत्र अधिकारी आर आई डोनोट यह कर रहे हैं। जांच से पता चलेगा कि मामले में और कितनी मछलियां शामिल है। शिकार की सूचना मिलते ही वन विभाग के अधिकारी और कर्मचारी मौके पर मौजूद रहे। गवाहों के सामने पंचनामा कर मृत नर भालू के शरीर के अंगों को जब्त कर लिया गया है। एम शेंडे ने वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की धारा नौ, चवालीस और 48 के तहत वन अपराध दर्ज किया है। तीन संदिग्धों को गिरफ्तार किया गया है। आगे की कार्रवाई की जा रही है। गोंदिया से BCN news के लिए अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।